स्वागत है। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको नई वीडियो की सूचना मिलती रहे। हम एन के साइट पे हैं अभी और हम देख रहे हैं Sakuma export लिमिटेड के चार्ट। यहाँ पे देख लें तो एज ऑन तेरह जून 2019 एक बज के उनतालीस मिनट और अभी जो भाव पे ट्रेड हो रहा है एक रुपये पच्चीस पैसे की अपसाइड है, यानी कि पाँच परसेंट के आसपास की अपसाइड है चौबीस रुपये पचास पैसे पे। कल की क्लोजिंग प्राइस थी तेईस रुपये पच्चीस पैसे, ओपन हुआ था तेईस रुपये पंद्रह पैसे पे, हाई गया चौबीस नब्बे, लेकिन लो बनाया था आज का ये इसने बीस रुपये दस पैसे के आसपास। करंट स्थिति यह है कि जो सेलिंग क्वांटिटी है एक लाख अट्ठाईस हज़ार है, लेकिन बाइंग क्वांटिटी यहाँ पे चार लाख बीस हज़ार समथिंग है। तो आ, सेलिंग के मुकाबले बाइंग क्वांटिटी बढ़ रही है, ऐसी स्थिति दिख रही है यहाँ पे। और जानते हैं कि क्या करती है, हम प्रोडक्ट्स पे एक नज़र मार लेते हैं रिटेल निवेशकों के लिए ताकि उनको मालूम पड़ जाए। Sugar, sugar oil and seeds और ग्रेन्स, गेहूं के जितने भी प्रकार हैं, पल्सेस, दाल, दाल और बीन्स, राजमा, मसाले जितने भी स्पाइसेस के प्रकार हैं, एनिमल फीड्स और कॉटन। तो एक्सपोर्ट और ट्रेडिंग से बढ़िया कंपनी, लेकिन अभी फ़िलहाल इन दिनों काफ़ी डाउन साइड है अपने हाई से। तो हम देखेंगे कि अब यहाँ पे देखते हैं, पहले स्प्लिट हुआ था, नहीं तो इसकी प्राइस दस गुना थी जो भी आज की प्राइस है। आप समझ लीजिए कि फेस वैल्यू दस से ये एक के फेस वैल्यू पे आ गया था, तो जो भी करंट प्राइस अभी है वो अपडेट हो जाता है। तो अपडेट हुआ तो मान लीजिए कि इसने हाई बनाया था, तो अगर स्प्लिट नहीं हुआ होता तो चार सौ बीस रुपये के आसपास का होता। तो स्प्लिट होके ये एक के फेस वैल्यू पे आ गया है, यानी कि इसके एक शेयर पे दस टुकड़े हो गए। तो उसी हिसाब से इसकी अर्निंग पर शेयर, उसी पूरा सब कुछ दस शेयरों में बढ़ जाता है, जो भी इसकी कैपिटल एम्प्लॉय होती है, जो भी इसकी रिटर्न ऑन इक्विटी होती है। तो इस तरीके से, क्योंकि लोगों को लगता है कि जो थोड़ी सी प्रीमियम जिनकी बड़ी हो जाती है या महंगी लगती है तो रिटेल निवेशक कम ख़रीदते हैं उसमें, और छोटी प्राइस के स्टॉक्स में थोड़ा सा उनका आकर्षण बना रहता है। इस वजह से फेस वैल्यू ये देखिए यहाँ पे एक की रह गई है। मार्केट कैप है पाँच सौ उन्नीस करोड़ की, अर्निंग पर शेयर है वन पॉइंट सिक्स एट और पी है चौदह दशमलव चार नौ की, इंडस्ट्री पी है थर्टी थ्री पॉइंट सिक्स सिक्स की, और यहाँ पे फेस वैल्यू देखी चुकी है। प्राइस टू बुक है टू पॉइंट फाइव फाइव की, डिलीवरी फोर्टी नाइन परसेंट के आसपास है। अगर हम फाइनेंशियल्स पे देखते हैं कि इनके कर्जा कितनी है, अगर माइक्रो कैप कंपनी है तो कर्जा देखना बहुत ज़रूरत है। तो पच्चीस करोड़ है तो बहुत ज़्यादा नहीं है, खैर इसको बहुत ज़्यादा नहीं मान सकते। लेकिन देखिए दिसंबर के मुकाबले अगर मार्च 19 क्वार्टर में अगर हम कंपेयर करते हैं तो जहां पाँच सौ तिरपन करोड़ की दिसंबर अठारह में थी, वही मार्च उन्नीस में रह गई चार सौ उन्नीस करोड़ की, तो यहाँ पे डाउन साइड है। वहीं नेट प्रॉफिट में जहाँ ग्यारह करोड़ के आसपास दिसंबर अठारह में इनकी नेट प्रॉफिट था, वहीं मार्च उन्नीस में रह गया छः करोड़ के आसपास, तो अगेन यहाँ तो आधी हो गई नेट प्रॉफिट। तो एक रीज़न ये भी है कि रिजल्ट्स इनके अच्छे नहीं आए हैं क्वार्टर के। लेकिन अगर हम ईयर ऑन ईयर देखते हैं मार्च अठारह से मार्च उन्नीस के मुकाबले, तो नेट सेल्स में फिर भी यहाँ पे डाउन साइड दिख रही है ten point two five percent की, लेकिन नेट प्रॉफिट में यहाँ पे अभी भी जो है ईयर ऑन ईयर बेसिस पे seven point three percent three five percent की अपसाइड है और मार्जिन में भी यहाँ one point two six percent की अपसाइड दिख रही है। शेयर होल्डिंग अगर हम देखते हैं यहाँ पे तो प्रमोटर्स के पास fifty seven point nine seven percent की एज इट इज़ है, लेकिन चौदह परसेंट के आसपास की यहाँ पे इन्होंने प्लेज की हुई यानी गिरवी रखे हुए हैं। एफ I S इसमें आठ zero point three three percent के आसपास और इंडिविजुअल हैं खुदरा ग्राहक, खुदरा जो निवेशक हैं नाइनटीन पॉइंट नाइन परसेंट के आसपास। रिटर्न वाइज अगर हम देखें वर्तमान स्थिति रिटर्न में क्या है, दस सालों में अभी भी अठारह सौ छब्बीस परसेंट के रिटर्न मिल रहे हैं जिन्होंने लगाए थे दस साल पहले पैसे। पाँच सालों में भी नौ सौ तेईस परसेंट के ज़बरदस्त रिटर्न अभी दिख रहे हैं। चार सालों में सात सौ बावन परसेंट के आसपास के ज़बरदस्त रिटर्न है। तीन सालों में भी दो सौ पाँच परसेंट के बढ़िया रिटर्न है। दो सालों में भी ढाई सौ परसेंट के आसपास के रिटर्न है। एक साल में तेईस परसेंट के आसपास के रिटर्न जो कि ज़बरदस्त हैं, लेकिन year till date six month, three months, one month, one week तक यहाँ पे डाउन साइड दिखा रही है। आज जो है यहाँ पे ज़ीरो पॉइंट फोर टू परसेंट की अपसाइड दिखा रहा है ज़रूर। तो एक कंपनी तो अच्छी है दोस्तों, लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि कई रीजंस होते हैं स्टॉक में, या तो उनके रिजल्ट्स किसी क्वार्टर के अच्छे नहीं आए या नेट सेल्स में लगातार डाउन साइड है ईयर ऑन ईयर में भी, और अगर ये आने वाले समय में अगर ऐसा ही हाल रहा तो डेफिनेटली इस पर दबाव पड़ेगा। तो फिर अगर फाइनेंशियली अच्छे नहीं आएंगे या जब कंपनी कमाएगी ही नहीं तो आपको कैसे रिटर्न बना के देगी, सिंपल सी बात है। तो मेरा ऐसा मानना है कि अभी हम इस पर और भी नज़र रखेंगे, लेकिन थोड़ा-थोड़ा करके हर गिरावट पे लेते रहें। जैसा कि मेरा शुरू से फॉर्मूला रहा कि अगर अच्छी कंपनी मिलती है कोई तो उसमें पूरा पैसा झोंकने की आवश्यकता नहीं, थोड़ा सा मतलब कि अगर आपके पास सौ रुपये डालना है तो आप चार पाँच रुपये के स्टॉक्स हर गिरावट पे ख़रीद लीजिए तो बेहतर रहता है। बाकी और स्टॉक्स पे भी अच्छी कंपनियों में ध्यान दीजिए, और ये भी अच्छी कंपनी है लेकिन किसी कारणवश गिरावट है, जैसे माइक्रो कैप कंपनी तो आज भी सेंसेक्स में गिरावट है तो इस वजह से भी ये भी दबाव बन जाता है। प्लस जैसे कि यूएस, चाइना, ईरान, इंडिया, इन सब में जो है वर्ल्ड लेवल का ट्रेड व्यापार में भी थोड़ा सा प्रभावित हो रहा है, इस वजह से बैन एक दूसरे पे लगा देते हैं तो उस, ये एक्सपोर्ट करती है सारा माल, तो इस वजह से भी इनको दिक्कतें आ रही होंगी। तो कई रीजंस होते हैं किसी स्टॉक में गिरने के या गिरावट के, तो हमें सूझबूझ का परिचय देते हुए लंबे समय के अगर निवेशक हैं तो थोड़ी-थोड़ी बाइंग की जा सकती है हर गिरावट पे। बने रहिए हम हमारे, हमारे साथ, तब तक के लिए नए वीडियो के लिए thank you for watching this video.